दोस्तों मेरा नाम अली सफे आप सभी का इस चैनल पे स्वागत तरह आज लैक्टॉप आपक्सिंग करने जा रहे हैं कि इस लैक्टॉप पे क्या कुछ मिल दाता है आनबॉक्स करेंगे और चलिए शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने की हुए तो आपको वीडियो के नीचे मेरेट करगा सब्सक्राइब बटन होगा आपको क्लिक करके अफ्सक्राइब कर लिजिए इसी तरह का उनबॉक्सिंग रिव्यू टिप्स एंड ट्रिक लाते रहते चैनल के तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं आप बताते हैं किया कुछ अच्छ मिला कैसा लैप्टॉप लिये हैं तो देखे आपको यहां पर आसुस लिखा हुआ है आप यहां पर दिखें इन सर्च ओफ इनकेड़बल तो यह इस तरह का आपको यहां पर फ़र्स्ट मिल जाता है आइस एड पर आपको देखें यहां पर क्या कुछ लिखा सेट की बात करोंते हैं आपको यहां पर सारा कुछ मिल केंने के लिए यहां पर देख देखे किया कुछ आपको रूते हैं यहां पर देखे 4 GB के रहम लिया है और 1 TV का हजडिक्स है चार्ड जी र्यूबार यही है तो काफी बारा है मैं लिया था इसको 35,000 में लगबक तो काफी अच्छा है देखते हैं इसको अंदर लैप टॉप को और कैसा दिखता है इसके अंदर क्या कुछ मिलता है तो यहां पर इस तरह काड दीजिए इसको काडने के बाद इसको इस तरह का आपको यहाँ पर गिरा दिजे और उसके बाद यह देखिए आपको यहाँ पर देखिए इस तरह का तो यह बिल है तो यह बिल देखिए यहाँ पर आपको यहाँ बिल मिल जाएगा अब यहाँ पर आपको देखिए चार्जर मिल जाता है आप चार्जिंग नहीं है तो यह आप देख लिख दिए रेटिंग के सा है आपको यहां पर मिल जाता है दिख रहा हो यहां पर दिख रहा होगा लिखा हुआ तो यह चार्जिंग मिल जाता है उसके बार यहां पर देखिए तो यहां पर देखिए आपको पावर केवल मिल दाता है जो इसके अंदर आप लगा सकते लगा करके आप ये चार्ज कर सकते हैं अब फाइनली यहाँ पे लैप टोप आपको दीख रहा है लैप को जब तब साइड रखते हैं उसके बाद बता दो यहाँ पे आपको कुई गाड दिया गया है कैसे आप स्टॉल करना चाहते हैं कैसे क्या है आपको यहाँ पे दिए सबची गाड करने के लिए यहाँ पे बताया गया जो कुई कुमेबों है यहाँ पे आपको ड्रैवर का एक सीडी दिया गया जो आपको फर्स टाम विंडो जा लेंगे तो आप इसको ड्रैवर इस्टॉल कर सकते हैं तो फिलाल इसके बाद कुछ भी नहीं है यहाँ पे तो बक्स को सैट करते हैं आपको लैप्टोप में देखाते हैं तो यह देखिए लैप्टोप इसे कॉबर लगा हुआ है तो यह देखिए लैप्टोप है यहाँ पे आशूस लिखा हुआ है अग काफी लियार्ट वेट है यह काफी अच्छा यहाँ पे फिनिसिंग लगा रहा उपर में एक चमकदार रगा हुआ यहाँ पे कुछ आब आद सुन सकते हैं यहाँ पे इस तरह का यहाँ मिल जाता है तो यहाँ पे देखिए आपको तो यहाँ पे देखिए पावर के लिए मिल जाता है यहाँ पे आपको इंटरनेट के लिए मिल जाता है यहाँ पे विजेब पोट है अब यहाँ पे आपको HDMI कि माइप दिया गया है उसके बाद सी पोर्ट है उसके बाद यूज्पी यहाँ पे उस लॉक कर यह दिया गया है अब इस इड़ की बात करों तो यहाँ पर आपको मेमडी लगाने के लिए यहां पर हैंड फीर लगा सकते हैं एक गष्टर भी यूस्पी दिया गया और यहां पर आपको सीड़ी रूम मिल जाता है जो सीड़ी के लिए तक काफी बढ़िया देखिए, आपको यहाँ पर इत जगा फे पीछे का दोनों speaker मिल याता है, तो काफी अच्छा लग रहा है, यहाँ पर लैप्टॉप काफी अच्छा quality है, यहाँ पर लैप्टॉप दिख रहा है, ग्राफिक के साथ पर इन्दर, आप इसके आप उपन करते हैं, यह देखिए, यहां पर देखिए Intel Core i3 का लिया था 5 generation और उसके बाद यहां पर नोइडर का Infox 930M का यह पॉसिसर है आपको यहां पर बैटरी रहा है यहां पर देखिए सारा कुछ आपको यहां पर दिख रहा है मॉइस का यहां पर टच बोधन काफी सुमूद लग रहा है यहां पर देखिए दिया एक्दम सुमूद लग रहा है कीपैट काफी अच्छा लग रहा है he ha Han इसका कीवर्ड भी अच्छा है और डिस्पेले काफी बढ़िया लग रहा है याँ आप देख सकते हैं तो यहां पर देखिये आसुस भी लिखा हुआ यहां पर मैट फिनिसिंग है डिस्पले काफी बढ़िया है इसका मैं अभी तक मैं डोज लिया था इसका अंदर विंडोज नहीं डाला हुआ है तो बस अन्बॉक्सिंग बस इतना ही अगले वीडियो में इसका रिव्यू पुरा डिटेल बताएंगे कि इसके अंदर कितना अच्छा है और इसके इसमें कितना फाथ चलता इसमें सारा चीज बताएंगे अन्बॉक्सिंग बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जुरू कर दिजे हमारी चैनल को subscribe नीके में तो इस चैनल को rate कर लगा वीडियो के नीचे में rate कर सब्सक्राब बटनों को सब्सक्राब कर लिजे अगर दोस्तों को फ्रेंड को वीडियो को set कर सकते हैं कोई भी सवाल पूछना जाते है तो comment section में आप पूछ भी सकते हैं तो चलिए नेस मुड़ी मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ जब तक अपना ख्याल लगके सुरचित रहें खुदा आफीज